यह Bible in one year का हिंदी प्रकरण है 142 वा दिन उत्सव मनाने के लिए समय निकालें हमारे वार्षिक चर्च आवकाश फोकस में अपने अनुभव का वर्णन 27 वर्षी महिला ने स्वर्ग की एक जलक के रूप में किया उसने उस वर्ष का भी वर्णन किया जब वह एक बार किसी दूसरी छुटी के कारण वह इससे चूक गई थी हर दिन वह केवल सोचती थी कि काश मैं फोकस में होती यह समय है जब संपूर्ण समुदाय उत्सव मनाने अराधना धन्यवादिता और स्तुती के एक त्योहार में एक साथ आते हैं हम अकसर पवितरात्मा के महान अभिशेक का अनुभव करते हैं यह आत्मिक उरद्धी का एक समय है जब हम दर्शन देखने वालों की बातें सुनते हैं और बाइबल से प्रायोगिक शिक्षा को सुनते हैं कि जीवन कैसे जीना है यह एक हसी और मजे का समय है जैसे ही हम एक सप्ता के जशन के लिए एक साथ आते हैं खुलते हैं पिकनिक मनाते हुए, गाते हुए और नाचते हुए महान छुट्टी के समय हम नए मित्र बनाते हैं यह सच में स्वर्ग की एक जहलक है उत्सव मनाना जीवन का एक महतुपूर्ण भाग है बजिन सहिता, 66 का 1-12 परमेश्वर की भलाई का उत्सव मनाए क्या आप कभी ऐसा मैसूस करते हैं कि आप नरक में जाकर वापस आ गए क्या आपने अपने आपको सीमा से परे धकेले जाते हुए पाया है हो सकता है कि परमेश्वर आपको प्रसिक्षित कर रहे हैं जैसे चांदी को आग में शुद्ध किया जाता है। यह भजन इस तथी का उत्सम मनाता है कि परमेश्वर ने अपने लोगों को बहुत ही कठिन समय से निकाला है। पहले उन्होंने हमें प्रशिक्षित किया चांदी जैसे आग से गुजरती है शुद्ध होने के लिए हमें सीमा के परे आगे धकेला हमें अंदर और बाहर से जाचा हमें नरक ले जाकर वापस ले आए अंत में वह हमें ले आए इस जल के जरने के पास। उन्होंने इस समय को बिना उत्सव मनाय जीने नहीं दिया। उन्होंने उत्सव मनाया। यह बहुत ही शोर से भरा हुआ लगता है। सब एक साथ मिलकर परमेश्वर के लिए तालियां बजाते हैं। उन्होंने स्तुतिगान किया। आपके काम कितने अद्भुद हैं। इस समय होते हैं जब चीज़ें अच्छी तरह से होती हैं। इस समय होते हैं जब चीज़ें बुरी तरह से होती हैं। लेकिन एक चीज़ है जिसका हम हमेशा उत्सव मना सकते हैं। इश्यू हमारे लिए मरे और फिर जी उठे। इश्यू ने कहा क्योंकि मैं जगत को दोशी ठहराने के लिए नहीं परंतु जगत का उद्धार करने के आया हूँ। उन्होंने कहा मैं आया हूँ ताकि जो कोई मुझ पर विश्वास करे उनका नाश न हो। इश्यू का अपने चेलों के पैरों को दोना फसव के पर्व के पहले हुआ। उन्होंने उनसे कहा क्या तुम समझते हो कि मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है। यह किस विशय में था। उन्हें क्या समझने की आवशकता थी। लेखांच में हम चित्रों को देख सकते हैं। नमबर एक प्रेम अपने चेलों के पैरों को दोने के द्वारा इशु ने अपने प्रेम की पूर्ण सीमा को दिखाया यह एक बहुत ही विपरीत अंतर है जो कि विश्व सोचता है जब लोग शब्द प्रेम का इस्तेमाल करते हैं यह एक एहसास या एक भावना से बढ़कर ह यह एक निर्णे है कि लोगों के साथ उस तरह के वरताव करें जैसे इश्यू उनके साथ वरताव करते हैं फिलिस्तीन की सडकें उबडखाबड और अशुद्ध थी सूखे मौसम में वे धूल की गहराई में होती थी नमी के मौसम में वे गीली कीचड किसी होती थी एक अमीर घर में घर आने पर दर्वाजे में एक प्याला रखा रहता है घर का दूसरा छोटा दास जूते निकालता है सबसे छोटा दास पैरों को धोता है जब दूसरे आराम कर रहे थे तब इशु उठते हैं अपने अंगोचे को कमर पर बानते हैं एक दास की तरह वे उनके पैरों को धोते हैं समाज के निम्नतम स्तर पर इश्यू एक व्यक्ति का स्थान ले रहे हैं, अन्तिम स्थान, एक दास का स्थान जो छोटा काम करता है, यह विश्यू में लीडर्शिप के नमूने का एक पूर्ण विपरीत उधारण है, इश्यू उनका प्रभू और शिक्षक अपने आपको समा जाते हैं कि यदि हम लोगों से प्रेम करें, तो हम उनके सेवा करना चाहेंगे, और जो सेवा करते हैं, उनका बहुत सम्मान किया जाना चाहिए, नमबर तीन, दीनता, इश्यू ने अधितिये रूप से पूर्ण प्रेम और पूर्ण सामर्थ को जोड़ा, पिता ने सारी चीजों को अपनी सामर्थ के अधिन रखा है, प्रेम में उन्होंने दीनता में कारी करना और अपने चेलों की सेवा करना चुना, जो लोग अपनी महिमा को खोचते हैं, यहुदा की तरह वह तुच्छ गिने जाते हैं, जो अपने आपको बढ़ा करते हैं, वह दीन किये ज इस नाट की रूप से वह लीडर्शिप और लीडर्शिप के अंतरगत लोगों के बीच में खाली स्थान को पूरा करते हैं, शमा, धोना और शुद्ध करना शमा का एक चिन्ह है, पाप से शुद्ध करना, पैरों को धोना एक चित्र है कि इशु उनके लिए क्रूस पर क्य करने जा रहे थे, आपके लिए इशु की मृत्यू के द्वारा आप पूरी तरह से शमा किये गए हैं, तो क्यों इशु हमें शमा के लिए नियमित रूप से प्रार्थना करना सिखाते हैं, मुझे यहां पर दिया गया सबसे सहायक रूप और चित्र अच्छा लगता है, ज मेरे पत्रस ने उत्तर दिया, हे प्रभू, तो मेरे पाउं ही नहीं, वरन हात और सिर्व ही दो दें। इशु ने कहा, जो नहा चुका है, उसे पाउं के सिवाए और कुछ दोने की आवशक्ता नहीं, परन्तु वह बिलकुल शुद्ध है। जो की पूर्ण शमा को लाता है, यह नहाने के समानांतर है। इशु ने आपके लिए इसे कर दिया है, लेकिन शुद्ध करने की एक मात्र की हर दिन अवशक्ता पड़ेगी। हमारे महान इस्टर उत्सव के अतिरिक्त हर सब्ता जब हम पुनुरुथान रविवार के दिन इखटा होते हैं, तब हम इस अद्भुद घटनाओं को याद करते हैं और इनका उत्सव मनाते हैं। इसके अतिरिक्त हर बार जब आप कम्यूनियन लेते हैं, तब आप आपके लिए इशु की मृत्यू और पुनुरुथान का उत्सव मना रहे हैं। परमेश्वर हमारी सहायता कीजिए कि इशु के उधारन पर चलें, ना केवल बातों में लेकिन कामों में भी, आपका धनिवाद क्यूंकि आपने हमें उत्सव मनाने के लिए बहुत कुछ दिया है। पुराना नियम पहला शमुएल दसका नौ से बारा के पच्चीज तक सफलता का उत्सव मनाएं। विवा के बाद से शाउल ने राजा के रूप में राजी करना शुरू किया। परमेश्वर का आत्मा सामर्थ में उन पर उत्रा और वह भविश्वानी करने लगे। दसका नौ से तेरा विरोध का सामना करने में परमेश्वर ने उन्हें महान बुद्धी प्रदान की। वह जानते थे कि कब चुप रहना है। जल्द ही शाउल को परेशानी पैदा करने वालों से निपटना था। परमेश्वर मानवी हृदेयों को छूने का कारे करते हैं लेकिन हमेशा की तरह बाइबल वास्तविक है। परेशानी पैदा करने वाले आसपास थे। जब कभी परमेश्वर सामर्थ के काम करते हैं, तब वहाँ पर परिशानी पैदा करने वालों के होने की भी आशा कीजिए। जब परमेश्वर के लोग ऐसे एक व्यक्ती से कुरूरता का सामना कर रहे थे, जो हर व्यक्ती की दाहीनी आँख को फोर देना चाहता था, तब परमेश्वर का आत्मा सामर्थ से शावल पर उत्रा। परमेश्वर ने अपने लोगों को सफलता दे, जब वे सहायता के लिए परमेश्वर को पुकारते थे, उन्होंने उन्हें चिताया कि ध्यान दो कि परमेश्वर ने तुम्हारे लिए कितने महान वस्तुएं की हैं, ऐसी बहुत सी चीजें शामुवेल की प्रार्थना के फ बंद मत हो जाएए कि आप दूसरों के लिए प्रार्थना करना बंद कर दें, यह बहुत महतुपूर्ण है कि हम एक दूसरे के लिए प्रार्थना करें, आज के इस लेखांश का अंत होता है जब शमुवेल लोगों को बताते हैं कि याद रखो कि परमेश्वर ने तुम्ह के लिए की है इन्हें याद कीजिए और इनका उत्सव मनाईए परमेश्वर आज मैं धनिवादिता के साथ पीछे देखना चाहता हूं और उन चीजों का उत्सव मनाना चाहता हूं जो आपने मेरे लिए की है पहला सामुवेल ग्यारा कच्छे यह संदेश सुनते ही सौल परमेशर का आत्मा बल से उत्रा और उसका कोप बहुत बड़क उठा मैं किसी व्यक्ति पर परमेशर के आत्मा के उतरने और क्रोधित हो जाने के विशे में नहीं सोचती मैं सामान्य रूप से सोचती हूं कि आत्मा लोगों को क्रोध से मुक्त करता है और आनंद या शांत मन के साथ उसकी उपास ना करो क्योंकि यह तो सोचो कि उसने तुमारे लिए कैसे बड़े बड़े काम किये हैं पहला सामुएल 12 का 26